फाइनली किया सोनेट कॉंपैक्ट एसुवी को इंडिया में लॉंच कर दिया गया है भारत में दोस्तों जो किया सोनेट की स्टाटिंग प्राइस है वो 6.71 लाख रुपीज है किया सोनेट एसुवी के टॉप मॉनल की बात करें तो उसकी कीमत 11.99 लाख रुपीज रखी गई है टेक लाइन और जीडी लाइन में लॉंच हुई किया सोनेट को इंडिया में अल्री 25,000 से भी ज़्यादा बुकिंग्स मिल जुकी है किया सोनेट इंडिया से बॉनकर वर्ल के 70 कंट्रीज में एक्सपोर्ट होने वाली है 6.71 लाख रुपीज की जो प्राइस है वो सिर्फ इंडुडॉक्री प्राइस है डोमेस्टिक मार्केट के लिए किया मोटर्स ने सोनेट SUV के 1 लाख सेल्स को टारगेट किया है ये सेल्स टारगेट दोस्तों किया मोटर सिर्फ एक साल में ही अचीव करने वाली है किया सोनेट कॉमपैक SUV इंडिया में तीन अला गलत इंजन के साथ आती है इस SUV में मिलने वाला पहला इंजन 1.5 लिटर का डीजल इंजन है जो की 100 PS का पावर 240 Nm के टॉर्क पर प्रेडूस करता है इस इंजन में 6-speed manual transmission के साथ 6-speed automatic transmission भी देखने को मिलेंगे इस कॉमपैक SUV में मिलने वाला दूसरा इंजन 1 लिटर का पेट्रोल इंजन है इस इंजन में दोस्तों 6-speed IMT transmission के साथ 7-speed DCT transmission देखने को मिलेंगे इस कॉमपैक SUV में मिलने वाला तीसरा इंजन 1.2 लिटर का पेट्रोल इंजन है जो की 83 PS का पावर 150 Nm के टॉर्क पर प्रेडूस करता है ये इंजन दोस्तों किया सोनेट में मिलने वाला सबसे less powerful इंजन है जो की 5-speed manual transmission के साथ आएगा सोनेट कॉमपैक SUV काफी बेहतरी कॉमपैक SUV है और इस SUV में आपको कई अलग-अलग color variant देखने को मिलने वाले हैं किया सोनेट को 8 monotone colors और 3 dual tone colors में आप खरीच सकते हैं 8 monotone colors और 3 dual tone color variant के जो नाम है वो दोस्तों आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं सोनेट कॉमपैक SUV के dimension की बात करें तो इस SUV में आपको 2500 mm का wheelbase देखने को मिलेगा इस SUV की जो length है वो 3995 mm की है और इस SUV की जो width है वो 1790 mm की है 1642 mm के height वाली यह SUV 211 mm के ground clearance के साथ आती है जो की काफी बेतरीन है इस SUV के dimension के बात आप बात करते हैं इस SUV के exterior के बारे में सोनेट कॉमपैक SUV का जो exterior है वो काफी बेतरीन है और इसमें आपको काफी सांदार design देखने को मिलते हैं इस SUV का design कुछ ऐसा है जो की कॉमपैक SUV segment में पहले कभी देखने को नहीं मिला है Kia Motors की Tiger Nose Grill इस SUV के design को काफी ज़्यादा बूच करने का काम करती है और इसका design इसकी उल्याद से काफी अग्रेसिव है अग्रेसिव डियान के साथ इस SUV में full LED light भी देखने को मिलते हैं जो की इस SUV को काफी ज़्यादा model look भी देते हैं मोनोटोन के बजाए Dual Tone Color Variant में यह SUV काफी ज़्यादा बेहतरी नजर आती है Sonate Compact SUV में दोस्तों आपको फूल LED headlight ही नहीं बलकि फूल LED tail light भी देखने को मिलते हैं Compact SUV सेग्मेंट में सवरूर का फीचर काफी ज़्यादा फॉप्यर हो चुका है और यह फीचर आपको किया Sonate SUV में भी देखने को मिलता है 16 इंच के Crystal Cut Alloy Wheels के साथ किया Sonate में Dual Muffler डिजाइन भी दिये गये हैं Sonate SUV के design को देखकर आप यह साफ कर सकते हैं कि यहाँ कार अपने segment में other cars के मुकावले काफी ज़्यादा premium नजर आती है इस SUV के exterior के बाद दोस्तों आप बात करते हैं इस SUV के interior की Sonate SUV जितनी बाहर से premium नजर आती है उतनी ही premium यह SUV अंदर से भी है इस SUV के अंदर मिलने वाले कुछ features ऐसे भी हैं जो की काफी बहतरीन हैं और पहले compact SUV में देखने को कभी नहीं मिले हैं Sonate SUV के interior में 10.25 इंच के बड़े touchscreen internet system दिये गए हैं यह touchscreen internet system Android Auto और Apple Car पे दोलों को support करता है साथ में इसमें आपको UVO collect technology भी देखने को मिलती है UVO technology के वज़र से आप Kia Sonate में मिलने वाले 57 connected features का फायदा उठा सकते हैं वो भी अपनी device से Sonate SUV के interior मिलने वाले और भी कई features हैं जो इस SUV को और भी खास मनाते हैं इस SUV के अंदर first and second मिलने वाले features की बात करें तो इसमें Bose का sound system सामिल है Bose का sound system पहले किसी compact SUV में देखने को नहीं मिला है 10.25 इंच का touchscreen system भी segment first feature है जो सिर्फ आपको Kia Sonate में देखने को मिलता है Ventilator front seat भी Kia Sonate में मिलने वाला segment first feature है और जो आपको इसमें air purifier देखने को मिलते हैं वो भी segment first ही है Kia Sonate मिलने वाला एक खास फिचर यह है Kia SUV front और rear party sensor के साथ आती है वाजन सा smartphone charger और 4.2 इंच के digital instrument cluster ऐसे features हैं जो customer के convenience को ध्यार में रखते हुए दिये गए है आपको बताया दोस्तों कि 4.2 इंच का digital instrument cluster है वो भी segment first feature है जो कि सिर्फ Kia Sonate में दिया गया है Kia Sonate SUV में जो मिलने वाला boot space है वो 392 लीटर का है जो की काफी बेतरीन है और best in segment भी है Sonate SUV में safety का पूरा ध्यान दखा गया है इसलिए इस SUV में आपको 6 airbags देखने को मिलते हैं Sonate SUV का waiting period और अलड़ी 4-9 weeks का है क्योंकि इस SUV को काफी बेतरीन bookings मिली है जब इस SUV की booking सुरू हुई थी तो पहले ही दिन इसे 6,500 से भी ज़्यदा customers ने book किया था फिलहाल complete SUV segment में sales के मामले में मास्ति सूची की बिटारा ब्रिजा लीड करती है तो दोस्तों किया sonate के बारे में आपके क्या thoughts हैं यह हमें comment करके ज़रूर बताएं और ऐसी ही auto update के लिए please हमारे channel को subscribe करना न भूले